कड़कती सर्दियों से लेकर गर्मियों की सुबहा तक अद्रक की चाय की चुस्की लेना भारत में ज्यादा तर सभी घरों में पसंद किया जाता है जब बरसाद का मौसम आता है तो वो लोग भी अद्रक वाली चाय पीना पसंद करते हैं जो कभी चाय नहीं पीते यकीनन अद्रक वाली चाय मौनसून की कई समस्याओं से राहत दिला सकती है मेरी ममी कहती है कि बरसाथ के मौसम में अद्रक वाली चाय ना किवल आपको सर्दी खासी की समस्या से बचाती है बलकि और भी कई स्वास्थय लाब देती है आईए जानते हैं कि क्या वाकई अद्रक वाली चाय इतनी पायतेमंद है अद्रक एक प्राचीम भारतिय मसाला है जो लंबे समय से खासी जुखाम और कई तरहा की बीमारियों को ठीक करने के लिए इस्तिमाल किया जाता रहा है इसके अलावा यापके शरी में ताजगी बनाये रखने के लिए भी काफी लाबदायक साबित होता है अद्रक वाली चाय के बारे में क्या है विशेशग्यों की राय आईए जानते हैं वजन कम करती है अद्रक वाली चाय अद्रक के चाई वजन कम करने के लिए भी लावदायत मानी जाती है National Library of Medicine के 2018 की रिसर्च के अनुसार अद्रक हमारी बॉडी के एक्स्ट्रा वेट को कम करने में मदब करती है क्योंकि यह आपकी भूख कंट्रोल करके आपके शरीर में गर्मी बढ़ाने का काम करती है बेहतर होगा पाचन अत्रक एक Natural Antioxidant की तरह काम करता है जो की पाचन क्रिया को स्वस्थ रखने में मददगार साबित होता है इसके Antimicrobial तत्व बिक्टेरिया को खतम करने में मदद करते हैं और साथी साथ शरीर के लिए Antiseptic का भी काम करते हैं ब्लड प्रेशर कंट्रोल करती है अगर आप हाई ब्लड प्रेशर से ग्रसित हैं तो आपको अपनी डायेट में अद्रक की चाई जरूर शामिल करने के चाहिए National Library of Medicine की 2017 की रिपोर्ट के अनुसार जो लोग डेली, रोजाना अद्रक के चाई का सेवन करते हैं उनमें हाईपर टेंशन का फत्रा कम रहता है साथ ही ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखने के लिए अद्रक की चाई सबसे अच्छा पे है ब्लड सर्कूलेशन ठीक करें अद्रक की चाई के सेवन से ब्लड सर्कूलेशन भी ठीक होता है क्योंकि इसमें क्रोमियम, मैगनीशियम और जिंक भरपूर मातरा में पाया जाता है जो की ब्लड फ्लो को इंप्रूव करने में मदद करते हैं जिससे कि आपका पूरा ब्लड सर्कूलेशन हमेशा स्वस्थ रहता है सिर्दर्द और माईग्रेन में भी लाबदायक नूट्रिशन जनरोल की 2014 की रिपोर्ट के अनुसार अदरग दरग से रहत देने में लाबदायक है इसलिए सिर्दर्द और माईग्रेन के समस्या से ग्रसित रहने वालों को अदरग की चाई अपनी डायेट में जरूर शामिल करनी चाहिए इस तरह बनाईए अदरग की चाई एक चाईदान में पानी और चाई पती डाल कर उसे उबाले अब उसमें कटी हुई इलाईची और शकर डाले चाई में अदरग डाल कर अच्छे से उबाले और आखर में दूद डाल कर थोड़ी देट पकने दे चाई करंग गाहा होते ही आँच बंद करके इसे चान ले अब दो कप में डाल कर गर्मा गर्म सर्व करे अगर आप हैल्फ कॉंशस हैं तो चाई में शकर और दूद से परहेज भी कर सकते हैं डिस्क्लेमर ये जानका ये आयूरवेदिक नुस्खों के आधार पर लिखी गई है हमारा चैनल इसके सफल होने या इसकी सत्यता की पुष्टी नहीं करता इनके इस्तमाल से पहले चिकिस्सक का परामर्श जरूर ले